मूंग दाल खिचड़ी बहुत ही हेल्थी और टेस्टी होती है। जब भी हमें लाइट खाने का मन करे या फिर अनहेल्दी फील हो तो हम लोग मूंग दाल खिचड़ी प्रेफर करते हैं। और मैंने देखी यहाँ पे चावल की क्वांटिटी दाल की क्वांटिटी से एकदम हाफ है। और इस तरह बनाइए फ्रेंड्स, ये बहुत यम्मी बनेगी और टेस्टी बनेगी। ये मैं किसी एक जने के लिए बना रही हूँ और अगर मैं स्पून से बोलूँ तो मैंने छः स्पून मैंने यहाँ पे दाल ली है और तीन स्पून मैंने चावल लिए हैं। सच में इस तरह बनाइए। और ऐसा नहीं है कि आप दाल इनकी क्वांटिटी घटा बढ़ा नहीं सकते, आप ज़रूर घटा बढ़ा सकते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel. मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, मैंने देखिए दोनों को साफ़ करके मैंने इनको एक साथ पहले इसको धो धो लिया था। धोने के बाद इनको दस पंद्रह मिनट मैंने इनको भिगो के रख लिया चावल और दाल को। और मैंने कुकर में मैं कुकर में ही बनाऊंगी और मैंने यहाँ पे ऑयल ऐड कर लिया है। फ्रेंड्स, अगर आप दाल की क्वांटिटी कम करना चाहें और चावल की बढ़ाना चाहें तो आप उस तरह भी बना सकते हैं, वो भी बहुत यम्मी बनती है। लेकिन इस तरह बनाएंगे तो ये बहुत हेल्थी बनती है। मैं अभी किसी आ, कहते हैं जैसे कभी फीवर वगैरह हो जाए या फिर डॉक्टर बोले कि लाइट खाना खाइए, तो इस तरह बॉडी को बहुत ताकत मिलती है। इस तरह बनाइए, ये दाल की फॉर्म में बन जाती है खिचड़ी। ये देखिए मैंने यहाँ पे टमाटर की प्यूरी ऐड कर ली थी, जिसमें मैंने एक हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक ऐड कर लिया। इसमें मैं खिचड़ी में लाल मिर्च ऐड नहीं करूँगी मैंने, क्योंकि सिर्फ एक हरी मिर्च ऐड करी है। हरी मिर्च बॉडी को बिल्कुल नुकसान नहीं करती। और देखिए मैंने इसमें हल्दी, नमक और धनिया पाउडर ऐड किया है। इसको अच्छे से मसाले को पका लेंगे। पकाने के बाद फ्रेंड्स, जो मैंने दाल मेरी भीग चुकी है, सॉरी कि जो खिचड़ी भीग चुकी है उसे मैं ऐड कर लूँगी इसके अंदर। वो वो पानी भी इसमें ऐड कर लूँगी जो मैंने भिगोते समय रखा है पानी, क्योंकि वो साफ़ पानी ही है, तो मैं वो भी ऐड कर लूँगी। और इसके साथ इसको अच्छे से चला लूँगी। उसके बाद मैंने सिर्फ इसमें एक गिलास पानी और ऐड किया है। ये एक से दो जनों के लिए आराम से इसमें ये खिचड़ी बन जाएगी। ये देखिए, और मैं इसमें ऐड कर लूँगी एक गिलास पानी और। कलर देखिए बहुत अच्छा कलर आएगा आपका और बहुत टेस्टी बनेगी। दाल की क्वांटिटी ज़्यादा होने से ना ये बहुत हेल्थी बन जाती है। और मैंने पूरा एक गिलास पानी इसमें ऐड कर लिया है। आपके पास धनिया है तो आप इसमें धनिया भी ऐड कर कर सकते हैं। और खिचड़ी बनने के बाद इसको आप दही के साथ खाएं, और या फिर दही नहीं है तो आप लेमन के साथ इसको डाल के खाएं, बहुत यम्मी बनती है और बहुत हेल्थी भी रहती है। लाइट खाना है बिल्कुल ये। जब भी कुछ हैवी खाने को ना करे मन तो मूंग दाल खिचड़ी बना के खाइए, बहुत हेल्थी बहुत यम्मी बनेगी। बस मैंने प्रेशर एक फुल पे और दो तीन सीटियाँ मैंने सिम पे लगा ली थी। बन गई है हमारी खिचड़ी। चलिए इसको सर्व करते हैं। ये देखिए इसका टेक्सचर देखिए, बहुत यम्मी बनी है। Thank you for watching this video. Please मेरे चैनल पर जो नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को क्लिक कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड कमेंट कीजिए।
Please like, share and subscribe my channel.